हेलो गाईज हेलो एंड वेलकम तू मैं चैनल कैसे हैं आप लोग दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही अर्ली मॉर्निंग में बना रही हूं तीक है आप लोगों के लिए एक चैनल मैसेज है and I was so eager to share it with you बहुत eager थी मैं इसको आपके साथ share करने के लिए आप लोगों के साथ the vision was like जब मेरा ब्रह्म मूरत का आज meditation में I was just मैं ऐसे ही बिल्कुल इतना अच्छा connection बना हुआ था ठीक है इतना अच्छा मतलब एक बहुत ही पाए solid feeling बहुत अच्छा meditation लगा हुँआ था आज और उसके बीच में suddenly I got the vision लिए तो मुझे बीजन मिलता है की एक बहुत उची पाहाड़ी हैं बहुत उची पाहारी ठीक है और उससे बहुत जदएज़िया है उपर चढ़ने के लिए बहुत ज़्यादा सीड़ी हैं बहुत ज़्यादा तो जैसे जो सीड़ी बिल्कुल मेरे पास थी ना वहां से मेरी नजर ऐसे उपर जाती जाती है तो देखती जाती हूं तो इतनी उची पहाडी और उस पे हर तरफ हरियाली ही हरियाली ठीक है हर तरफ ग्रीन री बिल्कुल जमीन का नामों निशान नहीं, केवल सीडियां दिख रही थी, बकि कोई जमीन नहीं दिख रही थी, ठीक है, and then, जब मेरी नजर पहाडी के टॉप पे जाती है न, तो वहाँ पे पहले तो मुझे दिखता है, ट्रिशूल, and then मुझे दिखता है, शिवजी का अर्धनारिश्वर सरूप, okay, and, it was like yesterday evening, कि मैं सोच ही रही थी कि कलेक्टिव में क्या चल रहा है, यह क्या मतलब क्या आजकल क्या एनरजी चल रही है, ठीक है, यह फिर मैं ऐसे ही बस जैसे मैं पूछा करती हूं अक्सर, when I saw at the top of वो पहाड़ी के top पर जब मैंने देखा, इतना जगमगाता हुआ, शिवजी का अर्धनारिश्वर सरूप, okay, और उनके हाथ में त्रिशूल था, अर्धनारिश्वर सरूप आप जानते ही हैं, जो हाफ शिवजी, अर्धनारिश्वर सरूप, जिन लोगों को नहीं पता है, वैसे तो सबको पता होता ही है, ठीक है, तो, अर्धनारिश्वर सरूप अर्धनारिश्वर सरूप अर्धनारिश्वर सरूप जानते हैं, बाई देर हार्ड वर्क, इतना वो जो सीड़िया थी, वो हार्ड वर्क को रिप्रेजन्ट कर रही थी, वो इनर वर्क को रिप्रेजन्ट कर रही थी, वो आपके अपलिफ्टिंग को रिप्रेजन्ट कर रही थी, एंड उसके बाद मुहां पे शिवजी का आर्थ नारिश्वा रिप्रेजेंट कर रहा था harmonious union को harmonious reunion को ठीक है और नीचे पहाली पे जितने ग्रीन री थी ग्रीन री थी that was represented heart chakra and उपर आस्मान that was represented मतलब इतना clear vision था और इतना प्यारा vision था उपर sky जो है वो आपको obviously पता है throat chakra को represent कर रहा था okay so अगर नहीं कर रहे हैं अगर कम कर रहे हैं तो throat chakra and heart chakra पे work तेज कर दीजिए जो लोग बहुत अच्छे से इनवर्ग कर रहे हैं उनके लिए good news है कि उनके reunions आने वाले हैं ठीके reunion is very near और hard work की सीडियां चरते जाएए inner work की सीडियां चरते जाएए discipline के साथ अपना discipline maintain रखते वे क्योंकि ये तो मुझे पता है कि बहुत से लोग discipline में आ चुके हैं बहुत से लोग discipline में आ चुके हैं and they are heading towards their harmonious union dedicatedly dedicatedly ठीके अब ना उनको craving है ना उनको जानने की इच्छा है ना उनको जानने की इच्छा है ना उनको मिलने की इच्छा है बात करने की इच्छा है ठीके किसे से भी अब उनको बस और बस दिखता है अपना inner work अपना hard work ठीके so please stay focused focus रहिए ठीके ये clear message था या तो जिन लोगों ने heart chakra और throat chakra पर बहुत अच्छे से work किया है उनके लिए था ये message की reunions आने वाले हैं और या फिर ये था कि आप अपने inner work के जरिये बढ़ रहे हैं ठीक है लेकिन आप और ज्यादा इन चीजों पर work start करिए ठीक है और ज्यादा इन पर work focused हो जाइए तो अच्छे से अपने throat chakra and heart chakra को heal करिए ओकी तो दिस वाज़ तो यू तो डीक है बहुत excited थी मैं और बहुत जल्दी शेयर करना चाहती थी आप लोगों से तो मैं इसको भी डाल रही हूं चैनल पर ओकी enjoy your journey ठीक है full discipline में रहे थैंक यू सो मच for watching थैंक यू सो मच बाई